असलाम रेकॉम होप सो यू आल अर्पाइए तोड़े वी गोना स्टार्ट यूनिट वान दा यूमन गोटी इंसानी जिसम पहले हम लोग पढ़ चुके हैं इंसानी जिसम के नाम लोग के दूसरे से मुख्ति दिखते हैं और हर जांदार बढ़ता है जैसे कि बच्चे जवा होते हैं हम लोगों बढ़ने के दिए फुरा के जुरूत होती है और हर देख मुख्ति देके से चलते हैं और इंसानी जिसम के मुख्ति हवास के जरी हम लोग दुनिया को देखते हैं इंसानी जिसम मुख्तमिक हैं मुख्ति जिसामत और शकल पे पीपल के बी टॉल लोग बड़े होते हैं, बड़े हैं और शोट या चोटे हैं, वीक, कमजोर और स्ट्रॉंग या मजबूत हैं. But all human beings have similar body parts, लेकिन तमाम इंसाने जिसम एक दुसरे से मिलती चुटती हैं. Our bodies have many parts, हमारे जिसम के कुछ हिस्से हैं. इंसाने जिसम का पहला हिस्सा क्या है? The bones of your body make up your skeleton. आपके जिसम की हडिया एक धांचा खड़ा करती है. A skeleton helps us to stand upright. एक धांचा हमें खड़े होने में मदद देता है and gives shape to the body और जिसम को शकल देता है. Every time हर वक हम चलते हैं, सीट ओना चेर हम बैठते हैं कुर्सी पर, और बैंट या हम जुपते हैं. We are using our bones, हम अपनी हडियां इस्तमाल करते हैं. When we become an adult, जब हम जवान होते हैं, we have 206 bones in our body. हमारे जिसम में 206 हडियां हैं. Do you remember कि आपको याद हैं? Men and women, आदमी और और औरत, voice and girls are called human beings. लड़के और लड़नियां जांदार हैं. All human beings have similar body parts, हर जांदार का same body part है. Yes, मतलब एक जैसा हिसा है. But we look, लेकिन हम देखते हैं, think, सोचते हैं and behave और हर्कत करते हैं. Differently from each other, एक दुस्थे से मुखनी हैं. Now, now we move to diagram. Skull, khorpree, jaw bone, jabrae ki हटी, ribs, pasliya, upper arm bone, बाजू की उपर वाली हटी, spine, रिटी हटी, lower arm bone, बाजू की निचली हटी, thigh bone, run, hip bone, कुले की हटी, finger bone, उंगले की हटी, kneecap, भुटने का जोर, toe bones, पैर की हटी. Muscles and joints, पठे और जोर, bones do not work alone, हटीया, हटीया अकेले काम नहीं करती, they move with the help of muscles and joints, ये पठे और जोर की मदद से काम करती हैं. The place where two bones, वो जगा जहां दो हटीया मिलती है, उसे जोर कहते हैं. Joints help the skeleton to move, जोर हमें ठांचे को मदद देती हैं हर्कत करने में, they allow us to work, वो इजादद देती हैं चलने में, run, भागने में, bent, छुपने में, all new things और चीजें उठाने में, bone, हटीया, muscles, पठे, joint, जोर.